Hello friends and welcome back to another episode of Anime News और यह है third episode of Anime News तो दोस्तो जाला टाइम ना वेस्ट करते वे मेरा नाम है उजवल और आप देखरें Anime Topic So let's begin guys दोस्तो आज की पहली न्यूज है नेट्फिक्स से रिलेटेड नेट्फिक्स अपने स्ट्रीमिंग प्लाटफॉर्म पे बागुगान जियोजन राइसिंग एनिमे को स्ट्रीम करने वाला है पंदर आइप्रिल से अगर आपके पास नेट्फिक्सी सब्सक्रिप्शन है तो आप इसे ज़रूर चेक आउट कर सकते हैं आज की दूसरी निउस है बिल्ड किंग मांगा से रिलेटेड दोस्तों बिल्ड किंग मांगा का जो लेटेस्ट एडिशन आएगा रिपोर्ट्स के मताबिक वो इसका लास्ट एडिशन होगा और उसके बाद ये मांगा एंड हो जाएगी तो ये बिल्ड किंग मांगा फैन्स के एक बुरी निउस थी चलिए बढ़ते हैं आज की तीसरी निउस पे तीसरी निउस ये है विज मीडिया से रिलेटेड विज मीडिया ब्लू बॉक्स मांगा को रिलीज करने वाली है इंगलिश में वो भी 11 एप्रिल को मतलब ये रिल करने ये वाद कंफर्म कर ली है कि Way of House has been season 2 आपको जल्दी दिखने वाला है stream होते वे platforms पे अगली निउस पर बढ़ते हैं आज की 6th news है Tokyo Revengers से रिलेटेड दोस्तों इसका episode number 1 आउट हो चुका है release हो चुका है platforms पे और आप इसकी explanation वीडियो भी देख सकते हैं हमारे चैनल Link is in the description box और अभी i button पे भी flash हो रहा होगा अब बढ़ते हैं next news पे अगली news है Muse Asia से रिलेटेड दोस्तों ये जो YouTube चैनल है Muse Asia का दोस्तों ये stream करने वाला है Chain Chronicles The Light of Hecatas को और ये anime daily YouTube पे stream होगा 17 April तक अगर आपको interest है इस anime में तो आप जाके इसे check out कर सकते हैं सैल की link description में डा subscribe कर दीजेगा इस वीडियो को like कर दीजेगा नीचे comment कर दीजेगा हम आप सब की comments regularly पढ़ते हैं इस वीडियो को share कर दीजेगा तब तक के लिए दोस्तों मेरा नाम है उजवल और आप देख रहे है अनिमिट टॉपिक्स इस्चिव बोई साइताम आपी signing off हुआ है